सबसे पहले हमें आर्ट पेपर के ऊपर आउटलाइन करना है।
एवरीवन मैं हूँ Rimi. अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छे लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।
तो कोई भी पेंसिल से आप इसके ऊपर आउटलाइन बना सकते हैं और आर्ट पेपर के ऊपर कर सकते हैं या फिर थोड़ी सी कोई भी थिक पेपर के ऊपर भी आप बना सकते हैं। तो इसको हमें कट कर लेना है। ध्यान रहे आपके हाथ पे ना लग जाए और कट भी एकदम अच्छे से हो जाए, क्योंकि ये अगर अच्छे से नहीं होगी ना तो वो उतने अच्छे से आपकी पेंटिंग भी खूबसूरत नहीं होगी। तो ये देखिए मैंने कर लिया है। आप इससे थोड़ी छोटी बड़ी अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो सबसे पहले जहाँ पर आपको डिज़ाइन करना है वहाँ पर इसको ऐसे रख दीजिए। उसके ऊपर आप ऐसे कोई मार्क कर सकते हैं। थोड़ी सी ऊपर में गैप होगा और थोड़ी सी नीचे होगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको रख दिया है और यहाँ पर भी हमें मार्क कर लेना है। अब देख सकते हैं इतने टाइप की बॉक्स बनानी है। तो यहाँ पर फिर से मैं माप करके और एक बार मार्क कर रही हूँ। इसी तरीके से स्टेप बाय स्टेप आपको करना है। तो यहाँ पर देखिए और नेक्स्ट इस तरीके से भी करना है जैसे कि हमने किया है। तो कलर के लिए ये है फेविक्रिल की acryliccolor मार्केट में बहुत इजीली आपको मिल जाएगी। अब इसको आपको इसके ऊपर रखना है, बस इसको अच्छे से आ, पकड़ के रखिए, इधर उधर ना हो जाए, और उसके साइड पे आपको कलर करना है। ये देखिए अब इसको उठा लीजिए। तो आपकी ये शेप तो बन गई है। अब साइड पे हमें जो गैप है ना तो यहाँ पर कलर करना है। मैं यहाँ पर वाइट कलर यूज़ कर रही हूँ। पहले वाइट कलर यूज़ करने वाली हूँ, बाद में और जो जो कलर है वो बाद में यूज़ करूँगी। तो ये जो गैप है वहाँ पर पूरा फिल कर देना है। ध्यान रहे आउटलाइन ये जो हमने की थी ना उसके बाहर भी ना जाए, क्योंकि अगर बहुत स्पीड से करेंगे ना तो बाहर जा सकती है। ये मैंने स्पीड करके रखा है क्या इसलिए, बट उतना मैं स्पीड से भी नहीं कर रही हूँ। आप भी उतना स्पीड से ना करें, नहीं तो वो बाहर जा सकती है। तो ये साइड पे मैंने थोड़ी सी गैप रख रही हूँ, ये देख सकते हैं आप। और ड्रेस के नीचे साड़ी या जिसके ऊपर आप पेंट करते हैं ना उसके नीचे आप थिक जो कार्डबोर्ड होती है उसको रख दीजिए। और नहीं तो अगर आप बहुत ज़्यादा पतले टाइप का कपड़ा यूज़ करते हैं तो फ्रेम का भी यूज़ कर सकते हैं, वो ज़्यादा अच्छा होगा। बैक साइड पे बिल्कुल नहीं आएगी। तो देखिए इस तरीके से हमारी पूरी कंप्लीट हो गई है। अब इसको अच्छे से ड्राई होने दीजिए। उसके बाद मैं यहाँ पर आ, दो नंबर की राउंड ब्रश यूज़ कर रही हूँ।
मैंने यहाँ पर कोई आउटलाइन नहीं किया है, ये जो अभी कर रही हूँ, आप चाहे तो इसके ऊपर भी पहले पेंसिल से आउटलाइन बना के उसके बाद भी आप काम कर सकते हैं। बट ये टफ नहीं है, बहुत इजी था इसलिए मैंने नहीं किया है। तो यहाँ पर मैं लेमन येलो कलर यूज़ कर रही हूँ और सेम ब्रश, आप एक ही ब्रश से सारे कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं पर रेड कलर यूज़ कर रही हूँ। अगर आपको लगता है कि एक बार में कलर प्रॉपर नहीं हो रही है तो आप ना दोबारा कलर कर सकते हैं, बट ब्रश में एक बार में बहुत ज़्यादा कलर लेके यूज़ मत करें, नहीं तो वो डिज़ाइन ना, वो जो पेंट है ना, वो आपकी कड़क टाइप की हो जाएगी। और इसके अंदर भी मैं यहाँ रेड कलर यूज़ कर रही हूँ। बहुत ज़्यादा कलर यूज़ नहीं करना है, बहुत सारे शेड। और इसके ऊपर ब्लू नहीं यूज़ कर कर रही हूँ, बट इसके ऊपर स्काई ब्लू भी यूज़ करती तो ज़्यादा अच्छा लगता, बट मेरे पास अभी है नहीं इसलिए। यहाँ पर भी लेमन येलो कलर यूज़ कर रही हूँ। तो देखिए इस तरीके से आ, सारे जो हमारी मछली थी ना उसके ऊपर इस तरीके से कलर करना है। ये इतना आसान तरीका है और इतनी खूबसूरत एक बॉर्डर आपकी बन जाएगी, आप सोच भी नहीं सकते, और इतना ज़्यादा आसान है। आप इस बॉर्डर को ना आप कोई भी साड़ी के बॉर्डर पे तो ज़रूर कर सकते हैं, दुपट्टा के बॉर्डर पे भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर यह है three D outliner black colour की, तो इससे हमें आउटलाइन कर लेना है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप ज़ीरो नंबर की राउंड ब्रश और ब्लैक acryliccolor से भी आप कर सकते हैं। आप में से काफ़ी सारे फ्रेंड्स ने मुझे रिक्वेस्ट की थी कोई डिज़ाइन तो बहुत खूबसूरत होना चाहिए और कार्डबोर्ड की मदद से हम कोई भी डिज़ाइन जैसे बना सकते हैं। तो मैंने ऑलरेडी कार्डबोर्ड के ऊपर बहुत सारे डिज़ाइन मैंने ऑलरेडी कर चुकी हूँ, बट फ़िश के आ, हाँ फ़िश के ऊपर भी किया है, बट आ, इसके अंदर जो ये डिज़ाइन है मैंने इस टाइप की फ़िश कार्डबोर्ड से कभी नहीं किया है। तो कार्डबोर्ड से जो डिज़ाइन है आपको मेरी चैनल पे बहुत सारे मिल जाएगी, आप एक बार चैनल पे ढूंढ लेना और वो आपको बहुत पसंद भी आएगी क्योंकि बहुत खूबसूरत ऐसे डिज़ाइन भी है। तो इस बॉर्डर डिज़ाइन को आप कोई भी ड्रेस के ऊपर बॉर्डर पे कर सकते हैं। और वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो लाइक ज़रूर कर देना। बांगाली होले अवश्य बांग्लाয় कमेंट करते पारो। तो इस तरीके से हमें कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए हमारी बॉर्डर बन गई है, है ना बहुत खूबसूरत। Thank you so much for watching, take care, bye bye.